नमस्कार प्रिय साथियों मेरा नाम है गंगाराम और आप देख रहे हैं जोतिस और समधान आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सफल होने के दस फर्मूले इनको समझने के बाद आपको जीवन में आगे बढ़ने से कोई भी नहीं रोग सकता है लेकिन इससे पहले मैं विशे को आगे बढ़ाऊं मैं आपको बता दू जोतिस के द्वारा अपनी समस्त प्रकार की समश्चाओं के समधान के लिए बहुत अच्छी स्रेणी के राशी रतन खरीदने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं मिरा फॉन नंबर मेरा वोटसप नंबर आप स्क्रीन पर देखी रहे हैं तो चलिए विशे में आगे बढ़ते हैं सबसे पहले तो फालतु में टाइम खराब करना बंद करें फोकट में जहां से आपको ना पैसा मिलने वाला जहां से आपको ना नोलिज मिलने वाली वैसी जगे अपना सर फुडाने से कोई फाइदा नहीं है अपने टाइम का सही इस्तमाल करना सीखे साथ ये वास्तों में बहुत आगे जाना है तो सक्सस लोगों का साथ संग करे काम्याब लोगों के जीवन को समझे मान लिया किसी व्यक्ति के पास दस साल का experience है आप उसके साथ एक महीना रहे तो आपका experience दस साल एक महीने का automatically हो जाएगा दूसरों के experience से फाइदा उठाएँ चीजों को समझने का प्रयास करे रिस्क लेना सीखें साथियों आगे जाना है जीवन में तो रिस्क लेना तो सीखना पड़ेगा पढ़ाई के साथ साथ बिजनिस की सुरुवात करें शिक्षा और धन बूंद बूंद से घड़ा भरता है कि तमसे कभी भी कहीं भी कुछ नहीं होता इसलिए एक इस्तर पर एक लेवल पर जाकर अपनी पढ़ाई को जारी रखें लेकिन बिजनिस के टिप्स और बिजनिस को भी सीखें और थोड़ा थोड़ा उसका करना प्रारंब करें साथियों दिल लगाकर मेहनत करें जो भी काम करें पूरे ध्यान के साथ पूरा कंसंट्रेट होकर करें और एक गलती को बार-बार दोराने वाला व्यक्ति कभी भी जीवन में काम्याब नहीं हो सकता एक गलती को एक बार करना यूमन नेचर है और एक गलती को बार-बार करना डफर का गधे आदमी का नेचर है तो एक गलती को बार-बार बिल्कुल भी ना करें अपने आपको कमजोर तो बिलकुल भी ना समझे जो लोग अपने आपको कमजोर समझते हैं वह जीवन में कभी कुछ नहीं कर पाते स्कीम बनाना सीखे प्लानिंग करना सीखे जो लोग स्कीम बनाना नहीं जानते प्लानिंग करना नहीं जानते इतने के बाद इतना कर लेना है, इसके बाद यह कर लेना है, इसके बाद यह कर लेना है साथियों स्कीम बना करके, प्लानिंग करके, अपने फ्यूचर को डिजाइन करे एक तरह से डिजाइनिंग करना सीखे अपने कार्यों की, अपने कामों की और कोई क्या कहेगा क्या कहेगे लोग सबसे बुरा है रो कोई क्या कहेगा ये तो दिमाग में लाना ही नहीं है जो कहना है जिसको कहना है उसको कहने दीजिए अपन को जो करना है जो करना है पहली बात तो किसी को हमारे बारे में कुछ कहने के लिए टाइम ही कहा है आदमी अपनी इतना बीजी है अपनी लाइप में लेकिन हम सोचते रहते कोई क्या कोई क्या कहेगा बिल्कुल इस बात को दिमाग से निकाल दीजिए यह जो बाते मैंने आपको बताई इनके जीवन में इनको अपने जीवन में थोड़ी सी जगह दे करके